हेलो दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए बैगन की एक नई रेसिपी। वैसे आलू के फ्रेंच फ्राई तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन आज हम बनाएंगे बैगन की फ्रेंच फ्राई रेसिपी। ये बनने के बाद बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बहुत ही टेस्टी। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें बैगन लेना है और इसके छिलके हमें उतार देने हैं। इसी तरीके से हमें तीनों बैगन के छिलके उतार लेने हैं। अब इसे हम कट करेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं, एक भाग से हमें इसे शुरू करना है। तो पहले हमें इस तरीके से काट लेना है। तो इस तरीके से जब हम काट देंगे तो हम इसको पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी हम इसे काट लेंगे ताकि ये छोटे-छोटे भागों में कट जाए। इसी तरीके से हमें तीनों बैगन को काट लेना है। तो मैंने काट लिया है। अब इसे हम एक बर्तन में पानी लेंगे और फिर उसमें नमक डालेंगे और ये तीनों बैगन को डाल के थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। ऐसा करने से बैगन काले नहीं पड़ेंगे, नहीं तो ऐसे तुरंत ये काले पड़ने लगते हैं। इसके ऊपर कोई वज़न वाला चीज़ हम रख देंगे, जैसे कि मैंने कटोरा रख दिया है, और इसे हम थोड़ी देर के लिए साइड करेंगे। अब इसमें हम मसाला डालेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर डाल रही हूँ हल्दी पाउडर आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, भुना हुआ जीरा का पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच धनिया पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, और दो चम्मच हम डाल रहे हैं चावल का आटा और एक चम्मच मैदा। चावल की आटे की जगह आप कॉर्नफ्लावर भी ले सकते हैं। आधा चम्मच डालेंगे तिल और थोड़ा सा डालेंगे चिली फ्लेक्स और अच्छा सा घोल बना लेंगे। घोल ना तो ज़्यादा मोटा होना चाहिए ना ज़्यादा पतला। और घोल रेडी है। अब इसे हम साइड रखते हैं और फिर चलते हैं बैगन की तरफ। अब हम बैगन को पानी में से निकाल लेंगे। तो हमें निकाल लेना है और हमें किचन टॉवल से इसके सारे पानी को पोंछ लेना है। बैगन को अलटते पलटते हुए दोनों तरफ से पानी को अच्छे से पोंछ लेना है। पोंछते समय ध्यान देना है कि बैगन के अंदर जो है पानी ना रहे, तो इस तरीके से थोड़ा हटा के भी हमें पोंछ लेना है। तो अब इसे हम साइड रखते हैं और हमने जो घोल बनाया है मसालों का, उसमें हम एक एक करके डुबोएंगे और फिर सभी तरफ हम मसाला को अच्छे से इसमें लपेट देंगे। मसाला का जो हमने लिक्विड बनाया है उससे सभी जगह डालना है। अंदर भी हमें थोड़ा चम्मच से हटाना है और इसके अंदर भी डालना है ताकि मसाला जो है अंदर तक घुस जाए। तो मैंने अच्छे से मसाला को कोट कर दिया है। अब इसके ऊपर हम ब्रेड क्रम्स डालेंगे और फिर इसे हम तल लेंगे। मसाले से निकालते समय थोड़ा सा इसे हमें ऊपर की तरफ खड़ा करना है ताकि एक्स्ट्रा जो मसाला है वो इस पे ना रहे। अब हम ब्रेड क्रम्स अच्छे से लपेट देंगे इसमें अंदर बाहर दोनों तरफ अच्छे से और इसे हम तलेंगे।
ब्रेड क्रम्स को हमने अच्छे से लगा लिया है। थोड़ा सा हम इस तरीके से हिलाएंगे ताकि एक्स्ट्रा जो है वो नीचे गिर जाए। अब हम इसे तलेंगे। तो तेल मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। गैस का फ्लेम एकदम हाई होना चाहिए। तो इस तरीके से हमें डाल देना है और इसे उलटते पलटते हुए फ्राई कर लेना है। इसे मीडियम या फिर लो आंच में नहीं पकाना है, नहीं तो ये अपने में तेल को सोख लेगा और बैगन को पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, इसीलिए हमें इसे हाई फ्लेम में ही पकाना है। बीच-बीच में इसे उलटते पलटते रहना है ताकि दोनों तरफ से जो है कलर बहुत ही बढ़िया आए। अब इसे मैं फिर से पलट दे रही हूँ ताकि दोनों तरफ से जो है कलर बढ़िया आए और क्रिस्पी बने। बैगन अब अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। तो इसी तरीके से सभी बैगन को हमें फ्राई कर लेना है। तो सभी बैगन को मैंने अच्छे से तल लिया है और इसे सर्व भी कर दिया है। आप इसे गर्मा-गर्म खाइए, चटनी या फिर सॉस के साथ, या फिर ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप लोगों को ये रेसिपी कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और हाँ, मेरे चैनल में अगर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं और एक नई वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।